Hello everyone, आज हम क्लास ट्वेल्थ की Business Studies में से लेसन नंबर 11 जो मार्केटिंग मैनेजमेंट है उसका एडवर्टाइजिंग का टॉपिक लेने जा रहे हैं। हमारे फोर एलिमेंट्स थे जिसे हम कहते हैं फोर पीज ऑफ मार्केटिंग। इन फोर पीज में से जो हमारा एक पी है प्रमोशन, इस प्रमोशन का एक कंपोनेंट है एडवर्टाइजिंग। ठीक है, तो इसी एडवर्टाइजिंग को हम अपने इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं आज। सबसे पहले एडवर्टाइजिंग का मीनिंग क्या है। एडवर्टाइजिंग के मीनिंग को जो हमें एक पूरे सेंटेंस में लिखना है उसको यहाँ पर मैंने डिफरेंट पॉइंट्स में पहले ब्रेक कर दिया है ताकि आपको इस हर पॉइंट का मीनिंग समझ आ जाए। सबसे पहली बात कि ये जो एडवर्टीजमेंट्स है, जो स्पॉन्सर है, जो ये एडवर्टाइजमेंट दे रहा है स्पॉन्सर, ठीक है, जिसका प्रोडक्ट है, जो वो अपनी सर्विसेज देने वाला है, जिसकी एडवर्टाइजमेंट है, वो स्पॉन्सर इसके लिए पहले पेमेंट करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर उसने ये टेलीविजन में दी एडवर्टीजमेंट तो टेलीविजन वालों को भी वो पेमेंट करेगा इस एडवर्टीजमेंट्स के लिए। अगर उसने किसी न्यूज़पेपर में दी तो न्यूज़पेपर को भी वो इसकी पेमेंट करेगा। तो it is the paid form. Advertisement को देने के लिए स्पॉन्सर हमेशा कुछ पेमेंट करेगा। ठीक है, इसके साथ साथ अब मैं ये वाला पॉइंट ले लेती हूँ जब स्पॉन्सर की बात कर रहे हैं हम। आइडेंटिफाइड स्पॉन्सर, आप स्पॉन्सर को जानते हो। स्पॉन्सर कौन है? वो कंपनी जिसका प्रोडक्ट आप एडवर्टीजमेंट में देख रहे हो। So the sponsor is always identified. आप ये जानते हो कि ये एडवर्टीजमेंट किसने दी। So the sponsor is identified. ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम बाटा के शूज की एडवर्टीजमेंट देख रहे हैं तो आप जानते हो कि ये बाटा कंपनी स्पॉन्सर है, आइडेंटिफाइड स्पॉन्सर हो गया ये। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम इस पॉइंट की, जो हमारा सेकंड पॉइंट है, नॉन पर्सनल कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन। नॉन पर्सनल का मतलब होता है बेटा सिंपल वन वे कम्युनिकेशन। ठीक है, वन वे कैसे? मतलब स्पॉन्सर तो अपनी बात कहता जा रहा है, आप सिर्फ एडवर्टीजमेंट को सुनते हो। You are going to only listen the advertisement. आपके मन में कोई क्वेरी आ रही है तो आप नहीं पूछ सकते। अगर आप अपनी क्वेरी पूछ सकते होते तो उसको हम कहते हैं टू वे कम्युनिकेशन। पर एडवर्टीजमेंट में टू वे कम्युनिकेशन नहीं होता, it is only one way. इसीलिए जब वन वे होता है, जब हमारी चीजों को, हमारी इमोशंस को, हमारी क्वेरीज को ध्यान में नहीं रखा जा रहा, उसको हम कहते हैं नॉन पर्सनल कम्युनिकेशन। ठीक है, और इंफॉर्मेशन, जो कम्युनिकेशन हो रहा है एडवर्टीजमेंट में, जो हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है, इट इज नॉन पर्सनल, सिर्फ वन वे हो रही है, it is not two way. ठीक है, इसलिए इसे हम मोनोलॉग भी कहते हैं बेटा।
ठीक है, कि जैसे सिंगल तरफ से डायलॉग आए और दोनों डायलॉग का तो मतलब ही यही होता है कि दोनों तरफ से आए, लेकिन यहाँ पे मोनोलॉग हो गया, एक तरफ से सिर्फ इंफॉर्मेशन पास ऑन हो रही है। अब अबाउट द प्रोडक्ट्स और आइडियाज, ये एडवर्टीजमेंट हमेशा किसी ना किसी प्रोडक्ट के बारे में होगी या तो किसी आइडिया के बारे में होगी। जैसे आइडिया कैसे होते हैं, जो मैसेज हो गए, फॉर एग्जाम्पल नो स्मोकिंग, ठीक है, जो लिटरिंग है वो हमें डस्टबिन में डालनी चाहिए। तो इस तरह से ये जो एडवर्टीजमेंट है ये किसी प्रोडक्ट के लिए हो सकती है, किसी सर्विस के लिए हो सकती है, किसी आइडिया के लिए हो सकती है। नेक्स्ट is identified sponsor. हम जानते हैं कि एडवर्टीजमेंट किसने की। फॉर एग्जाम्पल जैसे टूरिज्म की ही एडवर्टीजमेंट हो रही है, गुजरात टूरिज्म की एडवर्टीजमेंट हुई, तो आप उसके स्पॉन्सर को जानते हो कि गु-, अ, गुजरात गवर्नमेंट ने ये किया। So identified sponsors through the media. आपको ये करने के लिए एडवर्टीजमेंट हमेशा मीडिया की हेल्प से ही होगी। मीडिया चाहे वो आप टेलीविजन लो, चाहे आप रेडियो लो, चाहे आप न्यूज़पेपर लो, ठीक है, न्यूज़पेपर या आप मैगजीन्स लो, तो ये हमेशा आपका जो है कोई ना कोई मीडिया है जो आप जिसके थ्रू एडवर्टीजमेंट कर रहे हो। नेक्स्ट, ये हम सब कर किस लिए रहे हैं? We are going to persuade और influence the behaviour of the people. किस लिए? So that the sale can be increase. Promotion में तो हम जितने भी काम करेंगे, हमारे जितने भी कंपोनेंट्स थे प्रमोशन में, चाहे वो फोर कंपोनेंट्स है, चाहे वो पर्सनल सेलिंग है, चाहे वो एडवर्टीजमेंट्स है, ठीक है, चाहे वो पब्लिक रिलेशंस हैं, जो भी हैं हमारे इंसेंटिव्स हैं जो भी, ठीक है, वो सब हमारा एक ही काम है। वो काम क्या है कि हमने जो बिहेवियर को, सॉरी, बिहेवियर को हमने इन्फ्लुएंस करना है। किस वजह से इन्फ्लुएंस करते, करना है? So that the sales can be increased. ये एडवर्टीजमेंट का ही नहीं, सिर्फ सारे प्रमोशन जो हमारा एलिमेंट है उसका एक ही काम है कि सेल्स को इंक्रीज करना है। कैसे? So that the people of, so that the behaviour of the people, behaviour of the customers can be influenced and the sales can be increased. अब हम अगर इन सबको एक सेंटेंस में लिख दें तो वो हमारा एडवर्टाइजमेंट का मीनिंग हो गया। कैसे? That it is the paid form, ठीक है, which is always done by the identified sponsor and by the help of the media so that the behaviour of the people can be influenced to increase the sale. ये आपने जब इसको एक सेंटेंस में कवर कर दिया तो वो आपका एडवर्टाइजिंग का मीनिंग हो गया। इसको डिफरेंट पार्ट्स में इसलिए तोड़ दिया गया, ब्रेक किया, ताकि आपको हर पार्ट का मीनिंग समझ आ जाए। अब हम बात करते हैं what are the features और एडवांटेजेस और मेरिट्स ऑफ एडवर्टाइजिंग। ठीक है, देखिए बेटा, Features तो वैसे होता है जो हमारी नेचर होती है ना एडवर्टाइजमेंट की, ठीक है, जो नेचर है एडवर्टाइजमेंट की वो Features, इसमें इन दोनों टॉपिक्स को कंबाइन कर दिया गया, चाहे हमारा फीचर का टॉपिक आ जाए या एडवांटेजेस या मेरिट्स का टॉपिक आ जाए।
हमारी एक ही एक्सप्लेनेशन इसमें कवर हो रही है। सबसे बड़ी बात है फर्स्ट पॉइंट, एडवर्टीजमेंट का सबसे बड़ा फायदा या फीचर ये है रीच, मतलब ये कहाँ तक पहुँचती है। अगर एक बार एडवर्टीजमेंट कर दी, फॉर एग्जाम्पल चाहे हमने बाय रेडियो की या टेलीविजन की, विद इन सेकेंड्स, ठीक है, within seconds it will reach to mass at the different corners, ठीक है, बहुत तेजी से ये देखो जो भी उस वक्त टेलीविजन देख रहा है उस सबने वो एडवर्टीजमेंट देख ली। So reaches at the different corners of the country, ये एडवर्टीजमेंट का है। एक न्यूज़पेपर में ही अगर एडवर्टीजमेंट आ गई तो डेफिनेटली उस दिन वो कितने लोगों तक, अगर नेशनल न्यूज़पेपर में दी तो वो थ्रू आउट द कंट्री उस वो सबको एडवर्टीजमेंट पहुँच गई। अगर हमने लोकल पेपर में दी तो लोकल जितने भी पीपल हैं वहाँ के जो रेजिडेंट्स हैं उन तक वो एडवर्टीजमेंट पहुँच गई। So it reaches at the different corners by the help of the media. ये एडवर्टीजमेंट का सबसे बड़ा फायदा है। Next is choice. Different ways are there, different medias are available. For example audio, किसी किसी जगह हो सकता है टेलीविजन ना हो, जो बहुत अलग जगह हैं, जो बहुत जैसे रिमोट एरियाज हैं, लेकिन रेडियो वहाँ भी काम कर रहा है, ठीक है। ये एक्चुअली बात पुरानी हो गई, अब तो हर जगह टेलीविजन है। पुराने टाइम में वहाँ पे रेडियो ही चला करते थे, वो सुबह सुबह अपने ट्रांजिस्टर्स चला लेते थे और उसी में ही न्यूज और सॉन्ग्स सुनेंगे, ठीक है। तो या तो सिंपल ऑडियो आप ले लीजिए, वीडियो ले लीजिए, वीडियो में हमारा टेलीविजन एक आ जाता है। प्रिंटेड मटेरियल्स में आप ले लीजिए, आपके न्यूज़पेपर्स आ जाते हैं, आपकी मैगजीन्स आ जाती हैं, ठीक है। लेडीज की अलग मैगजीन्स होती हैं, जो प्रोफेशनल्स हैं उनकी अलग मैगजीन्स होती हैं। तो ये डिफरेंट मीडियाज आर अवेलेबल। अब हमें ये देखना है कि इसमें से हमें चुनना कौन सा है। It will be chosen very carefully depending upon the target customers कि हमने अपनी न्यूज, अपनी एडवर्टीजमेंट दिखानी किसको है। फॉर एग्जाम्पल अगर ये कोई लेडीज प्रोडक्ट है, ठीक है, क्रीम है, मॉइस्चराइजर है, जो ज्यादातर लेडीज ही परचेज करने जा रही हैं घर के लिए, तो वो हम किसी लेडीज की मैगजीन्स में भी दे सकते हैं, हम न्यूज़पेपर में भी दे सकते हैं, ठीक है, उसके लिए हम टीवी भी कर सकते हैं। लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे फॉर एग्जांपल हमने अकाउंटेंट्स हैं, हमारे अकाउंटेंट्स की जो, अ, अकाउंटेंट्स को जो अपने अकाउंट्स मेंटेन करने हैं उसके लिए हमने एक बहुत सिंपल सा कुछ ऐसी तरीका ढूंढ लिया कि जो वो सिंपली और इजीली जिसको हम अकाउंट्स मेंटेन कर सकते हैं। तो उसके लिए अगर हम प्रिंटेड मटेरियल इनके लिए जैसे अकाउंटेंट्स के लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट्स वगैरह के लिए एक अलग मैगजीन्स आती हैं, तो हमें उसको चूज करना पड़ेगा so that they can get the information, ठीक है। हो सकता है वो अपनी बिजीनेस की वजह से टेलीविजन कम देखते हों, तो अगर हमने उन्हीं की मैगजीन में ये एडवर्टीजमेंट दे दी कि हमने एक ऐसा ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया है, तो वो उसको जरूर उनकी नजर पड़ेगी। So select the media very carefully depending upon the target customers. Choice उसकी केयरफुली कीजिए। लेजिटिमेसी, लेजिटिमेसी का मतलब होता है एक तरह से लीगल फेथ।
ठीक है, जो एडवर्टीजमेंट में स्पॉन्सर ने जो क्लेम कर दिया बेटा, ठीक है, वो हमेशा आप ये मानो कि वो गलत क्लेम कभी भी नहीं करेगा एडवर्टाइजमेंट्स में। क्यों गलत क्लेम नहीं कर सकता वो एडवर्टीजमेंट्स में? क्योंकि जो एडवर्टीजमेंट वो पब्लिकली दिखा रहा है वो तो लीगल प्रूफ हो गया, सबने देखी। एडवर्टाइजमेंट्स आर ऑलवेज पब्लिक, चाहे वो न्यूज़पेपर में दी चाहे वो टेलीविजन में दी, तो जो भी उसने पब्लिकली अनाउंस कर दिया वो फॉल्स इंफॉर्मेशन नहीं दे सकता। It will always be true information. और अगर उसने फॉल्स इंफॉर्मेशन ले दी तो definitely he will be under bars. ठीक है, उसके अगेंस्ट एक्शन भी हो सकता है अगर किसी कस्टमर को उसका पता चल गया कि गलत इंफॉर्मेशन दी है। So legitimacy is always there. Customers believe because they believe that this advertisement is public, the sponsor cannot claim the false facts, false information. So they believe on the facts given in the advertisements. और इसी वजह से, क्योंकि वो इसको जानते हैं कि हमेशा वो जो क्लेम कर रहे हैं वो उसमें सच्चाई होगी, सो दे ऑलवेज प्रेफर। जैसे अब मैं इसके साथ आपको सिक्स पॉइंट बता देती हूँ, ड्यू टू दिस ओनली, क्योंकि कस्टमर्स का फेथ बढ़ जाता है, उन्हें पता है कि गलत इंफॉर्मेशन नहीं दी होगी, customer satisfaction increases, customer confidence increases, उनको मालूम है they are assured about the quality, ठीक है, और उनको, उन्होंने उसका जब नाम भी सुना हुआ है, because they have seen the advertisement, so the name is familiar, name of the product is familiar, so they will never hesitate to pick the product whose name is familiar. ठीक, तो वो एडवर्टीजमेंट वाले प्रोडक्ट को बहुत इजीली पिक करते हैं बेटा, क्योंकि वो उसकी क्वालिटी के बारे में एश्योर होते हैं, वो उस इंफॉर्मेशन के बारे में एश्योर होते हैं जो कि स्पॉन्सर क्लेम कर रहा है। So it enhances the customer satisfaction and confidence. ठीक है, अब आप बात करते हैं एक्सप्रेसिवनेस की। एडवर्टाइजमेंट्स आर वेरी एक्सप्रेसिव। आप ये देखो कि कई बार प्रोग्राम देख के जो मजा नहीं आ रहा होता वो हमें एडवर्टीजमेंट देख के आ रहा होता है। क्यों? क्योंकि आजकल जो हमारी एडवर्टीजमेंट्स हैं दे आर वेरी एक्सप्रेसिव। क्यों एक्सप्रेसिव हैं, क्यों वो इतनी इंटरेस्टिंग बना दी जाती हैं? क्योंकि उनको पूरी तरह से ड्रामाटाइज किया जाता है और कई बार इस ड्रामे में तो पूरी एक स्टोरी इंक्लूड कर ली जाती है। ठीक है, तो उसमें उनमें उन्होंने किस किस की हेल्प ली? उन्होंने ड्राइंग्स की हेल्प ली, म्यूजिक की ली, डांस की ली, हर चीज की ली बेटा, पिक्चर्स की ली। और उसके बाद और भी जो लेटेस्ट टेक्निक्स हैं उससे और मल्टीमीडिया इफेक्ट से उसकी जो एक एक्सप्रेसिवनेस है उसको और इंक्रीज किया। कैसे? मल्टीमीडिया इफेक्ट से बेटा। ठीक है, वो मल्टीमीडिया इफेक्ट डाला और एक्सप्रेसिवनेस उसकी इंक्रीज हो गई। एग्जाम्पल ले लीजिए थम्स अप वगैरह की जो एडवर्टाइजमेंट आती है थम्स अप की, आप उसमें देखते हो ना कि जो भी आपके हीरोज हैं वो एक जगह से दूसरी जगह पे जंप कर रहे हैं, वो क्या है, मल्टीमीडिया इफेक्ट भी है। उन्होंने उसके बाद इतना उसमें म्यूजिक, डांस और उतना कुछ एक्सप्रेसिव उसको बना दिया कि एडवर्टीजमेंट देख के ही उसको एक जो कस्टमर है, जो व्यूअर है, उसको मजा आता है। सो एक्सप्रेसिव एडवर्टीजमेंट्स ऑलवेज इंटरेस्टिंग। ठीक है, नेक्स्ट इज इकोनॉमी।
ये कहा जाता है, इट इज ऑलवेज सेड कि जो एडवर्टीजमेंट पे पैसा खर्च हुआ वो कहाँ से लिया जाएगा? डेफिनेटली वो कस्टमर से लिया जाएगा। तो कस्टमर से लेने से क्या होगा कि उसके जो प्राइस हैं वो इंक्रीज हो जाएँगे, ठीक है। It is said advertisement increases the cost and price of the product, क्योंकि जो खर्चा हुआ एडवर्टीजमेंट पे, हमने अभी ये पहले भी किया था कि जो ये है पेड फॉर्म है, उसने बनाने पे भी खर्च किया और एडवर्टीजमेंट देने पे भी खर्च किया, क्योंकि उसने टेलीविजन वालों को एडवर्टीजमेंट दी और उसने पर सेकंड उसके लिए पे किया। तो ये कहा जाता है कि एडवर्टीजमेंट से प्राइस और कॉस्ट दोनों इंक्रीज हो गए। सही बात है बिल्कुल, लेकिन साथ-साथ हमने ये भी कहा, देखो first point, it reaches mass, numerous people तक पहुँच जाएगी ये विद इन वन मिनट। और अगर हम इसका कॉस्ट पर पर्सन खर्च निकालें, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये इसमें वन करोड़ पीपल तक एट ए टाइम पहुँच गई है, जो मैंने बहुत कम लिया है जो बोल रही हूँ मैं, और उसी में हमने वन करोड़ रुपीस ही खर्च किया था, तो आ, कितना हुआ, वन रुपी पर कस्टमर आया, ठीक है। तो यही बात इन्होंने कही है कि ये महँगा नहीं पड़ता एडवर्टीजमेंट। क्यों नहीं पड़ता? क्योंकि जितना खर्च हुआ है, ठीक है माना खर्च हुआ और वो कस्टमर्स ने पे किया, लेकिन ये मास तक पहुँचती है। मास का मतलब न्यूमरस, बहुत ज्यादा लोगों तक ये पहुंचेगी, न्यूमरस कस्टमर्स तक ये पहुंचेगी। और अगर हम cost per person, cost per customer निकालें, इट इज नेग्लिजिबल, बहुत कम आएगी, इसलिए ये इकोनॉमिकल है, ये खर्च नहीं बढ़ाती। तो इस तरह से यही इसके एडवर्टीजमेंट्स के फीचर्स हो गए, यही इसके एडवांटेज या मेरिट्स हो गए। जो भी क्वेश्चन आए यही पॉइंट्स आप सारे लिख सकते हो बेटा, ठीक है। हमने अपने इस वीडियो में सबसे पहले प्रमोशन को एक्सप्लेन किया था, मतलब प्रमोशन हमने अपने प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया था, और इसमें प्रमोशन के एलिमेंट एडवर्टाइजिंग को एक्सप्लेन किया बेटा। प्रमोशन के चार एलिमेंट्स थे, उनमें से हमने इसमें एडवर्टीजमेंट का मीनिंग एक्सप्लेन किया है। उसके बाद हमने एडवर्टीजमेंट के मीनिंग के बाद एडवर्टीजिंग के, एडवर्टाइजिंग के फीचर्स किए और एडवर्टीजमेंट्स के हमने एडवांटेजेस किए, दोनों ही एक ही चीज है, ठीक है। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम एक नए टॉपिक के साथ। Thanks to all of you.